हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। वापस से आ चुके हैं बहुत ज्यादा ताकत के साथ, दोबारा से एनर्जी के साथ। अब कोई बीमारी नहीं, कोई दिक्कत नहीं, अब तेजी से हम लोग क्लास लेंगे, डेली लेंगे क्लास, और आपकी आ, सारे क्वेश्चंस जो हैं वो बिल्कुल फिर पुराने समय की तरह फिर से फंसाना शुरू करेंगे। कल संडे था और कल आपका वीकली रिवीजन कराया गया और उसी रिवीजन में जो 7 और 8 अक्टूबर का छूटा था करंट अफेयर वो सब भी कवर कराया गया है। तो आप लोग जा करके फटाफट से कल वाली वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि वीकली रिवीजन में वो सभी क्वेश्चंस कवर कराए गए हैं, नए क्वेश्चन। साथ ही साथ में आज की भी वीडियो में 12 क्वेश्चंस लिए गए हैं, तो आपको एंड तक वीडियो देखना है, सभी के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो शुरुआत करते हैं हम लोग, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और हाँ, चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखो, क्योंकि आने वाले जो भी एग्जाम्स हैं 100% करंट अफेयर का क्वेश्चन यहीं से मैच होने वाला है। तो चलिए शुरू हो जाइए। कल हम लोगों ने पढ़ा था अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, ये मनाया जाता है 11 अक्टूबर को, girl vision for the future नाम की थीम के साथ मनाया गया इस बार। किस देश के परोपकारी संगठन निहोन हिंडाक्यो को नोबेल शांति मिला? तो नोबेल शांति मिला है दोस्तों जापान के इस संगठन को। चवालीसवां और पैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन ये लाओस में हो रहा है और थीम इसकी रखी गई है ASEAN enhancing connectivity and resilience. इसके अलावा कल हम लोगों ने यह भी पढ़ा था कि अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल उत्तराखंड में आयोजित किया जाएगा। राष्ट्रीय खेल 1924 से शुरू हुआ है। पैंतीसवां आयोजित किया गया था केरल में, छत्तीसवां गुजरात, सैंतीसवां गोवा और अड़तीसवां उत्तराखंड में होगा। 13 से 19 अक्टूबर को भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन अफ्रीकी देशों की यात्रा पर जाने वाली हैं, अल्जीरिया, मॉरिटानिया और मलावी। इसके अलावा अक्टूबर से 2024 में बिहार के दूसरे बाघ अभ्यारण्य को मंजूरी मिली है, इसका नाम है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य। और हम लोगों ने क्या पढ़ा था लास्ट दिन कि बिहार का दूसरा बाघ अभ्यारण्य ये वही हो गया, रिपीट क्वेश्चन। इसके अलावा तूफान मिल्टन ये आया हुआ है अमेरिका में, तबाही मचा रहा है। केंद्र सरकार ने हिज्ब उत तहरीर इस संगठन को आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया है यूएपीए के तहत। इसके अलावा 12 अक्टूबर को दोस्तों विश्व प्रवासी पक्षी दिवस इस बार मनाया गया, अक्टूबर महीने के सेकंड सैटरडे को मनाया जाता है। साल भर में दो बार मनाया जाएगा, मई और अक्टूबर के सेकंड सेकंड सैटरडे को। तो इस बार पड़ा 12 अक्टूबर को। ये था टॉप 10 करंट अफेयर का क्वेश्चन लास्ट डे की, जब हम लोग डेली करंट अफेयर पढ़े थे तब का, उसका आपने किया एक मिनट में रिवीजन। अब बात करेंगे डिटेल में, डिटेल में चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले क्विज और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप MJT ऐप का रुख कर सकते हो। पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? ये दिवस मनाया जाता है दोस्तों 13 अक्टूबर को। तो 13 अक्टूबर को इस बार भी मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो आपदाएं आती हैं, आपदाओं से जो जोखिम होता है उसका न्यूनीकरण करना, मतलब मतलब ये कि आपदाओं को तो रोका नहीं जा सकता, जो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, खास करके जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि जो तूफान आया हुआ था, अमेरिका में तूफान आ रहे होते हैं, भारत में आ रहा है, चाइना में आ रहा है, बहुत सारे देश जो समुद्री सीमा लगा रहे होते हैं, अक्सर चक्रवाती तूफान आते रहते हैं, नुकसान भी होता है। लेकिन उसको न्यूनीकरण कैसे किया जाए, कैसे न्यूनीकरण, कम से कम उसमें क्षति कैसे हो, तो ऐसे टेक्नोलॉजी के मदद से हम लोग कर सकते हैं।
आज के टाइम पर देख रहे हो बड़े बड़े सुपर कंप्यूटर्स लग रहे हैं जो मौसम की जानकारी दे देते हैं, जो ये सब बता देते हैं कि कहाँ से तूफान उठ रहा है, कितनी तीव्रता से है, कब तक पहुंचेगा, कितना नुकसान पहुंचाएगा। तो ऐसी चीजें हम लोग अगर डेवलप करें तो तूफान अगर आ रहा है, जितना दूर का प्रभावी क्षेत्र होगा उतने क्षेत्र को अगर खाली करा लिया जाए पहले समय से, तो फिर आपदा न्यूनीकरण होगा, जोखिम न्यूनीकरण होगा, है ना। तो इसी के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। बात समझ में आई? तेरह अक्टूबर याद रखना दिन। थीम है education is a life time. देखो education is a life line for youth and disaster risk reduction, ठीक है। डिजास्टर का रिस्क रिडक्शन करने में एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। 1989 में यूएनजीए के द्वारा ये अप्रूव किया गया था दिवस। अगला, ये प्रमुख दिवस है अक्टूबर महीने के। आज रिवीजन नहीं कराएंगे क्योंकि आज क्वेश्चंस ज्यादा हैं तो वीडियो लंबी ना होने पाए, इसलिए आगे बढ़ते हैं। इक्कीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित हुआ? तो देखो जहां पर आसियान समिट हुआ था ना, वहीं पर आसियान भारत शिखर सम्मेलन या आसियान भारत समिट होगा। क्यों? क्योंकि पीएम मोदी जी भी यहाँ पर गए हुए हैं। आपको मैंने कल ही बताया था, कल बोले तो लास्ट दिन जब डेली करंट अफेयर हम लोगों ने पढ़ा था तभी मैंने बताया था कि पीएम मोदी भी यात्रा पर गए हैं, तो आसियान भारत समिट भी होगी। तो यहाँ आसियान भारत समिट का इक्कीसवां संस्करण था और कहाँ हुआ? लाओस में। कहाँ पर? लाओस में, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट आसियान इंडिया समिट ये दस अक्टूबर को वियंतियाने लाओस पर हुआ, जहां पर चौवालीसवां और पैंतालीसवां आसियान समिट हुआ था, वहीं पर इक्कीसवां आसियान भारत समिट हुआ। समझ में आई बात? भारत के प्रधानमंत्री को गार्ड ऑफ ऑनर देकर के उनको वहां रिसीव किया गया। दसवीं वर्षगांठ को यहाँ भारत एक्ट ईस्ट नीति के तहत इसको सेलिब्रेट कर रहा है। भारत ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी शुरू की हुई है। इसके तहत भारत जो ईस्ट एशियाई देश है ना, देखो मैंने आपको बताया है ना, ये आसियान से ही आप निकाल सकते हो। Association of South East Asian nation, जो साउथ ईस्ट के एशियन नेशन है ना, चलो वर्ल्ड मैप में दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो ये रहा अपना प्यारा भारत, ये तो अपना साउथ एशिया में आता है, साउथ एशियाई कंट्री है। साउथ एशिया में अगर ईस्ट की तरफ बढ़े, यानी कि South East Asian country SEA जिसे कहते हैं, तो एसोसिएशन इसी में जोड़ दोगे और ये हो जाएगा आसियान, यानी कि नेशंस, ये देश। तो ये सब जो देश हैं एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट के एशियन नेशन, इन देशों का ग्रुप है। दस देश इसमें शामिल हैं, जिसमें आपका Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Indonesia, Myanmar, ये सभी शामिल हैं, ठीक है ना। तो इनका भारत से संबंध अच्छा हो, इसके लिए भारत और आसियान समिट होता है। भारत इन देशों को भी प्रेफर करता है और इनसे अच्छा संबंध बनाकर रखना चाहता है, इसीलिए पीएम मोदी यहाँ पर गए हुए हैं। यहीं पर इसी समय उन्नीसवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन होगा, पूर्वी एशिया ईस्टर्न एशियन समिट होगा, ठीक है ना, ईस्ट एशिया समिट। अगला, ये कुछ और समिट हैं जो पिछले दिनों में हुए हैं, आप रिवीजन कर सकते हो। जैसे जी सेवन की इस बार मेजबानी इटली कर रहा है। इस बार जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस में कौन मेजबानी करेगा तो आप बताओगे ब्राजील। पिछली बार कौन किया था? 2023 में भारत ने की थी मेजबानी जी ट्वेंटी की, ठीक है। और एक्चुअली में अब जी ट्वेंटी नहीं जी ट्वेंटी वन हो गया है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ जी ट्वेंटी वन क्यों हो गया है, ट्वेंटी वन वहाँ कंट्री या फिर ऑर्गेनाइजेशन कौन है जिसे जोड़ा गया है, ऐड किया गया है। क्वाड समिट अमेरिका में हुई, इस बार होना था भारत में लेकिन अमेरिका में हुआ, जो बाइडन के घर। थर्ड इंडस एक्स सम्मेलन जो है ये अमेरिका में हुआ। इसके अलावा ब्रिक्स में अभी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों का समिट हुआ मॉस्को में, रसिया में। मुख्य विज्ञान सलाहकार गोलमेज सम्मेलन पेरिस में हुआ। पहला संयुक्त कमांडरों का सम्मेलन भारत में लखनऊ में हुआ, भारतीय जो ज्वाइंट कमांडर्स की मीटिंग थी। इसके बाद निकल करके आया कि तीन थिएटर कमांड बनाए जाएंगे सत्रह को खत्म कर कर। भारत यूरोपीय संघ क्षेत्रीय सम्मेलन नई दिल्ली में और third voice of global south शिखर सम्मेलन भारत में हुआ है, ठीक है। अगला, अक्टूबर 2024 में किसने दुनिया की 8000 मीटर ऊंची सभी 14 चोटियों पर चढ़ने का सबसे कम उम्र व्यक्ति, सबसे कम उम्र के व्यक्ति बनने का इतिहास बनाया? तो ये बनाया है नीमा रिंजी शेरपा ने। नीमा रिंजी शेरपा ये आपको दिख रहे हैं तस्वीरों में, मात्र उम्र है इनकी 18 वर्ष और दुनिया भर में हमारी पृथ्वी पर 14 ऐसी चोटियां हैं जिनकी हाइट्स 8000 या उनसे ऊपर है। 8000 मीटर की बात कर रहे हैं तो 8000 मीटर या उससे ऊपर की जो 14 की 14 चोटियां हैं ना, सब ये भाई साहब फतह कर गए मात्र 18 साल की उम्र में। ये 14 चोटियां कौन-कौन सी हैं इनको आप देख लीजिए, मैं आपके लिए लाया हूं लिख करके इंफॉर्मेशन। तो यहाँ माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंची चोटी है 8848 मीटर की। इसके बाद K2 है दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो कि पीओके में स्थित है, भारत की है लेकिन भारत में नहीं है। याद रहे अगर पूछा जाए भारत की सबसे ऊंची चोटी तो K2 बताना, गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है। और अगर भारत में सबसे ऊंची चोटी पूछिए तो आप सिक्किम में स्थित कंचनजंगा बताना, सिक्किम में स्थित है कंचनजंगा और ये दुनिया में स्थान है, ठीक है ना, दुनिया की तीसरी और भारत में पहली, भारत की दूसरी, ठीक है। लोत्से, मकालू, चोयूयू, धौलागिरी ये सभी चौदह की चौदह चोटियां हैं, बाकी की यहाँ पर हैं आपके सामने। तो इनकी सबकी हाइट आप देखोगे तो 8000 से ऊपर है, 8000 मीटर से ऊपर है। तो इन सबको ये फतह करने का रिकॉर्ड बना दिए हैं, ठीक है जी। अगला, अक्टूबर 2024 में कहां पर सद्दुला बथुकम्मा समारोह मनाया गया? सदुल्ला बथुकम्मा, जैसे हम लोग नवरात्रि मनाते हैं ना उत्तर भारत में, ऐसे दक्षिण भारत में खासकर तेलंगाना में सदुल्ला बथुकम्मा मनाया जाता है। तो नवरात्रि के अवसर पर 9 दिनों में देवी माता की पूजा होती है तेलंगाना में और इसको सदुल्ला बथुकम्मा के नाम से सेलिब्रेट करते हैं यहाँ के लोग। यहाँ पर 9 दिवसीय ये देवी गौरी की पूजा होती है, देवी गौरो, गौरी को ये समर्पित है। पुष्प सज्जा के इर्द गिर्द गाने वगैरह करके ये लोग धूमधाम से मनाते हैं।
तेलंगाना की बात आई है, तेलंगाना आप देख सकते हो भारत में, यहाँ पर आपको तेलंगाना दिख जाएगा। ये 2 जून को 2014 को बना था आंध्र प्रदेश से अलग होकर के नया राज्य। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद होती है। 33 जिले हैं, 119 विधानसभा में सीटें, लोकसभा में 17 और राज्यसभा में यहाँ से 7 सीट जाती है। और रेवंत रेड्डी यहाँ पर कांग्रेस पार्टी से सीएम है, गवर्नर है जिष्णुदेव वर्मा। हुसैन सागर, निजाम सागर, भद्रकाली यहाँ पर प्रमुख झीलें हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पर कुछ और महोत्सव हैं, आज इनका रिवीजन नहीं कराएंगे क्योंकि ये बहुत पुराने हो चुके हैं और कई बार आपका रिवीजन कराया गया है। इसमें बहुत ज्यादा ध्यान रखना, तो हार्निबल ध्यान रख लेना, ये जरूर पूछा जाता है। और एक और जरूरी बात देखो, आज से ना 14 और 15 अक्टूबर यानी आज और कल टेक्स्ट बुक का पास प्रो में ह्यूज प्राइस ड्रॉप देखने को मिल रहा है। चार सौ उनतालीस में आप छह सौ निन्यानवे इसके बाद आप प्राइस पाओगे, ठीक है, क्योंकि एग्जाम्स वगैरह आ रहे हैं और सबको पता है कि भाई मॉक टेस्ट लगाना जरूरी है और मॉक टेस्ट लगाने के लिए ना होड़ मची है, तो ऐसे में ये भी दाम अपना बढ़ा रहे हैं। छह सौ निन्यानवे किए हैं, आगे और भी दाम बढ़ जाएगा। तो चार सौ उनतालीस अभी दाम है, फटाफट से जाकर के आप इसे ले सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ये चार सौ उनतालीस कैसे मिलेगा, इसको आपको MJT कूपन कोड लगाना होगा। वहां पर जाओगे बहुत सारे कूपन कोड मिलेंगे, तो वहां पर आपको आठ परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन MJT कूपन कोड यूज करोगे तो बारह परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और ये text book pass pro yearly आपको चार सौ उनतालीस में मिल जाएगा, जिसमें आप इंडिया के सभी एग्जाम के मॉक टेस्ट, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के मॉक टेस्ट भी दे पाओगे। हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में सीट देने से इनकार कर दिया गया? संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार परिषद में, यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में सीट नहीं मिली। किसे नहीं मिली? सऊदी अरब को नहीं मिली। सऊदी अरब लंबे समय से यहाँ प्रयासरत रहे कि हमें सीट मिल जाए। एक्चुअली में होता क्या है ना कि सऊदी अरब में महिलाओं की स्थिति उतना अच्छी नहीं है। देखो सऊदी अरब हो, यूएई हो, यहाँ पर तो अब, अब तो नजर आता है कि बहुत डेवलप हो गई हैं कंट्रीज, लेकिन रियलिटी ये है कि डेवलप कुछ सिटीज हुई हैं, पूरा देश नहीं। देखो दुर्भाग्य यही है ना कि जब अमेरिकी या फिर कोई ब्रिटिशर्स या कोई विदेशी आते हैं भारत में, तो यहाँ से जो इमेज ले जाते हैं ना, यहाँ पर गांव में जाएंगे वहाँ की इमेज लेंगे, यहाँ पर जहाँ कुछ बुराइयां होगी, जो गरीबी होगी, उसकी इमेज फोटो खींच करके उसको ले जाएंगे और शो कराएंगे, देखो भारत ऐसा है, भारत वैसा है। और अपने यहाँ दिक्कत क्या है कि अपने यहाँ की सेलिब्रिटी जाएंगे तो वो जा करके जब घूमने जाएंगे जहाँ पर खूब बढ़िया बढ़िया चीज होगी उसकी फोटोज ले आएंगे, तो हम लोग के दिमाग में वहाँ की अच्छी छवि बन जाती है और उन लोग के दिमाग में हमारी बुरी छवि बन जाती है। यही स्थिति है। लेकिन सऊदी अरब के केस में क्या है कि वहाँ यूएनजीए में ये लगे हुए हैं कि इनको यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट्स की काउंसिल है उसमें सीट मिल जाए, लेकिन ह्यूमन राइट्स वाले भी जान रहे हैं कि यहाँ एक्चुअल में ह्यूमन राइट्स जैसा कुछ है नहीं ठीक ठाक से। फिलहाल पांच लोगों को मिलना था और पांच में ये छठे नंबर पे आया, इस वजह से इसको नहीं मिल पाया। साइप्रस, मार्शल द्वीप, कतर, दक्षिण कोरिया और थाईलैंड को मिल गया, इनको नहीं मिला, ये छठे पोजीशन पर है। चलो अगेन ट्राई, अगली बार फिर ट्राई करना। अगला हालांकि पिछले कुछ सालों में सऊदी अरब ने बहुत सुधार किया है महिलाओं को लेकर। बहुत सारी चीज़ों में आपने सुना है कि पहली पहली बार महिलाएं हिस्सा ले रही हैं, रेस में हो या फिर बहुत सारी चीज़ों में पहली पहली बार सऊदी अरब ने महिलाओं को वहां रिप्रेजेंटेटिव बनाया। अक्टूबर 2024 में सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी जी ने कहां पर portable multi target detonation device Agniastra launch किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में अपने सेना प्रमुख ने गंगटोक सिक्किम में सिक्किम में गंगटोक में इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। किसका? अग्नियास्त्र का। अग्नियास्त्र लॉन्च किया गया। अग्नियास्त्र क्या है? अग्नियास्त्र एक मल्टी टारगेट डेटोनेशन डिवाइस है। मल्टी टारगेट, इसके मल्टीपल टारगेट जो रहते हैं उनको एक साथ में एक ही बार मिसाइल लॉन्च करो और कई टारगेट को जाकर के ये हिट कर देते हैं। ये और ज्यादा खतरनाक है। मतलब अब तक मिसाइल होता था कि एक टारगेट आ रहा है, उस टारगेट पे चाहे वो मूवेबल टारगेट ही क्यों ना हो, तो गाइडेड मिसाइल लॉन्च किए तो वो जहां जहां जाएगा पीछे पीछे घूम करके उसको तहस नहस करके ही आएगा। लेकिन ये अग्नियास्त्र जो है ना, ये अगर छूटा तो ये छूटेगा, साथ ही साथ में जाकर के बीच में इसके कई और टुकड़े हो जाएंगे और वो सब टुकड़े मिल करके जितने भी टारगेट रहेंगे उन सब को जाकर के हिट करेगा, एक साथ मल्टीपल टारगेट को हिट करेगा, एक बार में एक ही को नहीं, है ना। तो ये अग्नियास्त्र है अपना, और कोर ऑफ इंजीनियर्स के मेजर राज प्रसाद आरएस ने मिलकर इसको बनाया है, इनकी मदद से बनाया गया है। ढाई किलोमीटर का इसका परास होगा और ढाई किलोमीटर की रेंज में जो भी आएगा, चाहे जितने भी टारगेट होंगे, ये उनको खत्म करेगा। तो सेना प्रमुख ने इसको लॉन्च किया है। अगला, अक्टूबर 2024 में किसको सेंट विंसेंट का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? सेंट विंसेंट एक छोटी सी कंट्री है, बहुत ही छोटी कंट्री है। इसके अभी हाल ही में दोस्तों बनाए गए हैं उच्चायुक्त सुभाष प्रसाद गुप्ता। सुभाष प्रसाद गुप्ता, यहाँ पर आप आर्टिकल भी देख पाओगे, Subhash Prasad Gupta appointed as the high commissioner of India to Saint Vincent and Grenadines. ये सेंट विंसेंट एंड ग्रेनेडीज एक ही नाम है, एक ही देश का। मैं आपको लोकेशन भी दिखा रहा हूँ। लोकेशन अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड मैप में ना आप उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच में पाएंगे कुछ देश ऐसे छोटे मोटे हैं, जैसे उसमें आपको दक्षिणी अमेरिका में वेनेजुएला आपको दिख रहा है, उसके ऊपर ऐसे छोटे छोटे द्वीपों की एक श्रेणी है, है ना। पोर्टोरिको आपको दिख जाएगी, त्रिनिदाद एंड टोबैगो दिख जाएगा, उसी में बारबाडोस मिल जाएगा, डोमिनिका गणराज्य मिल जाएगा, ग्रेनेडा मिल जाएगा। उसी में एक छोटा सा कंट्री है यहाँ पर Saint Vincent and the Grenadines country. ये छोटा सा द्वीप देश है और इसमें उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं अभी सुभाष प्रसाद गुप्ता जी। ठीक है, सूरीनाम गणराज्य में अभी तक ये भारत के राजदूत थे, अब ये वहां पर जाएंगे। 2006 बैच के आईएफएस अधिकारी थे। भारत और इसके बीच में राजनयिक संबंध 1976 में स्थापित हुए हैं। ठीक है, भारत के लोग ऐसे ऐसे द्वीपों पर जाकर ना बसते तो कोई जरूरत ही नहीं है पड़ती यहाँ पर नियुक्ति करने की, है ना। चलिए, लेकिन खैर ठीक है, सैलरी देनी है।
आगे देखते हैं, ये कुछ और नियुक्तियां हैं, इनको आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में मालाबार नौसैन्य अभ्यास हुआ, इसका अट्ठाईसवां संस्करण कहाँ शुरू किया गया है? अट्ठाईसवां संस्करण मालाबार अभ्यास का, ये बंगाल की खाड़ी में हो रहा है। देखो मालाबार एक्सरसाइज ना, ये चार देशों के बीच में होता है, ये चारों क्वाड कंट्रीज का हिस्सा है। क्वाड कंट्रीज बोले तो कौन कौन है इसमें? अमेरिका है, भारत है और ऑस्ट्रेलिया है और जापान है। ये चार देश मालाबार में हिस्सा लेते हैं। मालाबार एक बहुत बड़ा नौसैन्य अभ्यास है और भारत में, मतलब पहले भारत और उसके बीच में शुरू हुआ था, भारत और अमेरिका के बीच में, धीरे धीरे फिर ऑस्ट्रेलिया को जोड़ा गया और फिर आगे चल करके जापान को भी शामिल कर लिया गया। बीच में ऑस्ट्रेलिया बाहर हो गया था, फिर ऑस्ट्रेलिया इसमें जुड़ गया। तो मालाबार एक्सरसाइज 8 अक्टूबर से 18 अक्टूबर तक चल रही है, अट्ठाईसवां संस्करण है। बंगाल की खाड़ी में यह हो रहा है और इसमें चार देशों की नौसेनाएं हिस्सा ले रही हैं। इसका उद्घाटन समारोह कहाँ आयोजित किया गया? विशाखापत्तनम में आईएनएस सतपुड़ा के ऊपर, ठीक है, आईएनएस सतपुड़ा जहाज पर। तो ये कुछ और अभ्यास हैं जो पिछले दिनों में हुए हैं, इनका अगर आप रिवीजन करना चाहो तो कर सकते हो। काजिंद एक्सरसाइज, ये भारत कजाकिस्तान के बीच में होता है, इसको ऐसे लिख लेना काजिंद, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा कजाकिस्तान और इंडिया। ईस्टर्न ब्रिज ये भारत ओमान के बीच में और अल नजाह, ये दोनों पूछा जाएगा आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत ओमान के बीच में हुआ। वरुण अभ्यास भारत फ्रांस में होता है, वरुण गरुण शक्ति फ्रिंजेक्स, ये सब भारत फ्रांस के बीच। मित्र शक्ति भारत श्रीलंका करता है, मैत्री अभ्यास भारत थाईलैंड करता है। उदार शक्ति भारत मलेशिया करता है, हरिमो शक्ति भी भारत मलेशिया करता है। पर्वत प्रहार भारतीय सेना ने किया और अभ्यास एमपीएक्स ये भारत और रूस के बीच में हुआ। अगला, सत्ताईसवीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारतीय पुरुष टीम ने कौन सा मेडल जीता? तो भारतीय पुरुष टीम ने जीत लिया है दोस्तों ब्रॉन्ज मेडल। भारतीय पुरुष टीम एक बार फिर से ब्रॉन्ज मेडल जीती, लगातार तीसरी बार ब्रॉन्ज मेडल पर रही। पता नहीं क्या हो जा रहा है, गोल्ड और सिल्वर नहीं जीत पा रहे हैं, कोई बात नहीं, खैर अगेन ट्राई। अस्ताना कजाकिस्तान में आयोजित हुआ सत्ताईसवां संस्करण था। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि महिलाओं ने भी कांस्य पदक जीता। इसकी सत्ताईसवें संस्करण में ही टेबल टेनिस की जब महिलाओं का हुआ इवेंट, उसमें भी महिलाओं ने भी कांस्य पदक जीता है। और भारतीय टीम ने इसमें 2021 में जीता था, इससे पहले दोहा कतर में जब हुआ था तब भी कांस्य, और इसके अलावा 2023 में जब हुआ तब भी कांस्य पदक जीता था। अगला, हाल ही में किस दिग्गज खिलाड़ी ने पेशेवर टेनिस टूर्नामेंट से या कहें टेनिस से संन्यास की घोषणा की? तो दोस्तों Rafael Nadal, king of clay court, संन्यास ले चुके हैं। ये संन्यास की घोषणा कर दिए हैं। राफेल नडाल स्पेन के खिलाड़ी हैं, दिग्गज खिलाड़ी थे टेनिस के। और फ्रेंच ओपन जब होता था ना तो मतलब सब लोग फिक्स मानते थे भैया यही जीतेगा। ये अपने करियर में टोटल 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं और ब्राइट 22 ग्रैंड स्लैम में इनके 14 ग्रैंड स्लैम तो फ्रेंच ओपन ही है, जिसे रोनाल्ड गैरोस के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है किस ग्रैंड स्लैम को रोनाल्ड गैरोस ग्रैंड स्लैम कहते हैं, तो फ्रेंच ओपन बताना। तो ये जीते थे चौदह बार, बाईस बार के टोटल ग्रैंड स्लैम इनके नाम है। किंग ऑफ क्ले कोर्ट के नाम से जाने जाते हैं और इन्होंने टेनिस को कह दिया है अलविदा। बानवे एटीपी इनके नाम है, एटीपी सिंगल्स, एटीपी यानी एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स का, लेकिन ये अब संन्यास ले चुके हैं। छत्तीस मास्टर्स हैं। ये इनके ग्रैंड स्लैम विजेताओं की सूची है, मतलब ग्रैंड स्लैम जो जो, जो इन्होंने जीते हैं। चौदह गिनोगे आप तो ये है फ्रेंच ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन दो बार जीत चुके हैं, विंबलडन ओपन दो बार जीत चुके हैं और यूएस ओपन ये जीत चुके हैं चार बार। तो चार दो छह दो आठ छह और चौदह हो गया बाईस ग्रैंड स्लैम। सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीता है? तो सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने का रिकॉर्ड है नोवाक जोकोविच के नाम। ठीक है, कुछ समय पहले रोजर फेडरर ने संन्यास लिया था, तो रोजर फेडरर यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं आपको, तो रोजर फेडरर भी चले गए, अब राफेल नडाल भी चले गए, अब बचे हैं नोवाक जोकोविच। देखना होगा अभी ये कब जाते हैं, क्योंकि ये सभी लीजेंड खिलाड़ी हैं जिनके मैच पिछले कुछ सालों से लगातार देखने को मिलता था। इन्हीं तीनों में से कोई ना कोई जीतता था हर बार, है ना। चलिए खैर, ये हाल फिलहाल में लिए गए संन्यास हैं। विनेश फोगाट ने भी पहलवानी को छोड़ा, राजनीति ज्वाइन की। रोहित शर्मा, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा, इन लोगों ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कहा। न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट संन्यास लिया। सुनील छेत्री अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लिए। साई प्रणीत बैडमिंटन से, डेविड वार्नर क्रिकेट से, पाकिस्तान के खिलाड़ी इमाद वसीम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से। ये कुछ खिलाड़ियों के द्वारा लिए गए संन्यास हैं। अब अगला क्वेश्चन, भारत का पहला हृदय प्रत्यारोपण करने वाले चिकित्सक पी वेणुगोपाल जी का निधन हो गया। इन्हें कौन से पुरस्कार से, कौन से नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें साथियों मिला था पद्म भूषण पुरस्कार। पद्म भूषण इनको मिला था 1998 को, उन्नीस सौ अट्ठानवे में। भारत के पहले ये हार्ट ट्रांसप्लांटेशन करने का रिकॉर्ड इनके नाम था। ये भारत में हृदय प्रत्यारोपण के जनक कहे जाते हैं। शुरुआत इन्होंने ही की थी, पहला हृदय प्रत्यारोपण, और पचास हजार से ज्यादा ये सर्जरी कर चुके थे। बहुत ही फेमस डॉक्टर थे, बहुत ही जाने माने डॉक्टर थे और नाम था डॉक्टर पी वेणुगोपाल। इनका निधन हो गया है। एम्स के पूर्व निदेशक थे और हृदय शल्य चिकित्सा के अग्रणी थे। ईमानदारी और परोपकारी के लिए बहुत ज्यादा फेमस थे। पद्म भूषण से सम्मानित किया गया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। अब इनका निधन हो चुका है। पिछले दिनों में बहुत सारे ऐसे निधन जैसे न्यूज आई जिसमें बहुत सारे रत्नों को हम लोगों ने खोया खोया, जैसे उसमें रतन टाटा जी भी थे। इनकी यहाँ पर उपलब्धियां हैं, पुरस्कार के रूप में आप इनको देख सकते हैं, पूछा जाएगा जरूर। गिरीश साहनी जी का निधन हुआ, सीएसआईआर के पूर्व महानिदेशक थे, साइंटिस्ट थे। मारिया ब्रांसा मोरेरा का निधन हुआ, दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थी। राकेश पाल जी का निधन हुआ, ये भारतीय तटरक्षक बल के वर्तमान में महानिदेशक थे, पद पर रहते हुए इनका निधन हुआ। सुशांत वासुकी यूट्यूब की सीईओ थी पूर्व।
आर्यन अग्रवाल अग्नि मिसाइल के जनक कहे जाते थे, इनका निधन हुआ। नटवर सिंह जी पूर्व विदेश मंत्री थे, इनका निधन हुआ। तुसुंग दाओ ली वैज्ञानिक थे, इनका निधन हुआ। और शोभना रानाडे जी का निधन हुआ, पद्म भूषण से इन्हें भी सम्मानित किया जा चुका था। तो ये प्रमुख निधन है, इनका आप रिवीजन करेंगे। मैं आपको ये पेज का स्क्रीनशॉट भेज दूंगा व्हाट्सएप चैनल पर। व्हाट्सएप चैनल आप ज्वाइन करके रखो, वहां पर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो भी मुझे बतानी होती है, जो भी अपडेट होता है वो सबसे पहले बताता हूँ, तो आप ज्वाइन करके रखो। हाल ही में यूएनजीए ने 2025 से 2027 के कार्यकाल के लिए मानवाधिकार परिषद में कितने नए सदस्यों का चुनाव किया है? तो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने 2025 से 2027 के कार्यकाल के लिए 18 नए सदस्यों को चुना है। 18 नए सदस्य। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, UNGA elect 18 member to the human right council. तो ह्यूमन राइट का काउंसिल जो अभी मैंने बताया ना वहां पर शुरुआत में, उसमें 18 सदस्य हैं ये, ठीक है ना। चलिए, तो मानवाधिकार परिषद में सऊदी अरब को जगह नहीं मिली, 18 देश आ चुके हैं। एशिया रीजन में 5 कंट्रीज की जरूरत थी और उस एशिया रीजन से 5 कंट्रीज में सऊदी अरब जो है वो जगह बनाने में कामयाब नहीं हो सका। बाकी Benin, Bolivia, Colombia, Cyprus, Qatar और थाईलैंड जैसे 9 देश जो हैं इसमें 9 निर्वाचित सदस्य देश शामिल हैं। ध्यान रखना, इनका कार्यकाल 2025 से 2027 तक ही रहने वाला है, ऐसा नहीं है कि ये परमानेंट रहेंगे, है ना। तो 1 जनवरी 2025 से अपना 3 वर्षीय कार्यकाल ये लोग करेंगे पूरा, 2025, 26 और 2027। तो ये थे आज के दिन के टॉप 12 करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस मिले हैं, तो आप कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। आपके लाइक करने से ना जो हमारे ना चाहने वाले हैं, वो ना चाहने वालों की जो ना चाहने की मंशा है वो थोड़ा सा कमजोर पड़ती है, क्योंकि पिछले दिनों में कुछ ऐसी चीजें देखने को मिली हैं कि वो ना चाहने वाले थोड़ा ज्यादा प्रभावी हो रहे हैं। तो आप लाइक करके चाहने वाले होने का परिचय दीजिए, जिससे वीडियो की वीडियो की रीच थोड़ा बढ़ पाए। लास्ट डे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि रतन टाटा जी को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया? 2008 में सम्मानित किया गया था। पहला पोस्ट ऑफिस कहाँ खोला गया था? कोलकाता में खोला गया था 1773 में। आज आपको क्या बताना है, राष्ट्रीय खेलों की शुरुआत कब हुई? इसके अलावा प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? इस दिवस का संबंध किस प्रसिद्ध महिला से है? ये दोनों ही बता दीजिएगा। आ, मनाया जाता है, अच्छा ये किस प्रसिद्ध महिला से है, इसका संबंध आप बताइएगा जरूर कमेंट करके। Thank you so much, मिलेंगे अगली वीडियो में अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।